है वेलकम बैक दोस्तों स्वागत करता आपका फिर से हमारे एक और नई वीडियो में आपका वाई एक और वीडियो लेके आपके समने हाजर हो चुका है जैसा कि आपने टाइटल और थम्नेल देखे पता ही कर लिया होगा कि ये वीडियो कि इस टॉपिक के ओपर जाने वाला हो कि अगर आप टेटू बनवाने के बार में सोच रहे हो या अगर अपने टेटू बनवा चुकी हो तो आपको किन dogiki बातों का ध्यान रखना होगा अगर आपको जैसा पता ही होगा अगर आप आपने इव्र व्र professions करते में तो ही आपका टेटू आपके हाथपे याम से बाइस से कहीं भी जहां भी आपने बनवाएं वहां एक अच्छा रूप ले पाएगा जैसा कि आप लोग को पता ही है टेटू बनवाने का आज ट्रेंड हर जगा पे हो चुका है बच्चे से लेकर जो व्रिद लोग होते हैं उनके हाथ पर या कहीं भी या लेडिस हो या बयसimento हर इंसानों में आज टेटू देखने का ट्रेंड देखने को मिलता लेकिन कई लोगों को आपने ये वी देखा होगा कि उनके हाथों पे जो टेटू बना होता वो खराब हो जाता वो किस कारण से खराब होता है वो ऐसी कौन से लापरवाई देते हैं जिसके उनका ट से दिनों के अंदर अंदर यहीं वर्लाएं द्वार के वारे में कैसे पता हुआ कि दोस्तों मैंने भी हाल में टेटू बन वाया हुआ जिसके कार मुझे किन किन nhân को को नोटिस किया हूँ जिससे मैं अपना पर्शननल ऑमес का रहता आब का या तो 100% दावा है कि आपका टेट्व एक 15 दिनों के अंदर अच्छा निर्मान ले सकेगा चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आप से उतनी डिक्वेस्ट है जो लग हमारी वीडियो को देखते हैं लेकिन हमारी चैनल को बाते हैं जिसको आपको ध्यान से फोलो करना होगा और आपको ये बाते ध्यान में रखनी होगी सबसे फर्स्ट है अगर आपने टेटू बनवाया है तो आपको छे से साथ दिन तक या ध्यान रखे कि कहीं भी आप धूप में निकलते तो आपके टेटू पर धूप ना होते हैं सेकेंड है आपको टेटू बनवाने के बाद में ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें जो आपको नहीं खानी चाहिए क्योंकि जैसा आप खाओगे वैसे ही आपका सरीर में प्रमाट देखने को मिलेगा इसलिए आपको सबसे फर्स्ट आपको जंक फूट बिल्कुल भी न खाओ और आपको जो लोग नोन वेज़ हैं ध्यान रखना हुगा 15 दिनों तक मातर बस 15 दिनों तक अगर आप अपने टेटू का अच्छी तरह से निरमान करना चाहते हो 15 दिनों तक आपका नोन वेज अच्छी तरह से निर्मान हो जब 15 दिनों के बाद आप किसी भी तरह की कोई बीची जो आपका जो भी मनो उसका आप सेवन कर सकते हो अब मैं आपको तीसरा कारण बताऊंगा ध्यान लखे अगर आप बहार निकलते हो तो आपको या नहाते हो तो नहाने से पहले आप जो टे हांत वर जिन नहांते है और चोथा है। कहीं सक ब्रेंद बन जिए जो जो टेटू रॉंग हाता उसकी क्रीम की क्रीम आती है शर्सब के तेडी निकलन ने निकलत नों टेटू बनवाने के बाद में तो तो आपकी वो चमडी धीयद्री निकले जिससे आपके पैन ना होगा तो आपका धीयद्री जो चमडी निकलेगी तो आपका टेट्व एक अच्छा निर्मान ले सकेगा और पांच वाई अगर आप लोग अपनी टेट्व के बहुत जादा ध्याम देने के बावजूद भी आ आप अपनी तरफ से सोचते हैं कि मैंने किसी बहुता की लापरवाई तो बढ़ती हुआ है लेकिन फिर भी आपके टेट्व के आसपास के तो आपको मेडियस्ट निकल रहे हो तो आपको मेडिसंग का साह लेना चीए लेकिन मैं आपको सबसे बैस्ट मेडिसंग दे रहा से कंपनी उसकी आपको टेबलेट एंची आप किसी भी फार्मसी स्टोर पर जाओगे तो आपको वो देदी का वहां से आप प्रचिस के लिए यह जो आप टेबलेटे माद दो से तीन दिन बाद तीन दिन में का सेवन कीजिए अगर आपके दाने निकले हैं तो वह वहां से प प्लापरवाई ना वरतिया अपने टेटू को लेकर तो दोस्तों वीडियो की जानकाई आपको कैसी लगी अगर आपको किसी और भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा अपने स्वाई के फेमिली का इस्ता बनने क सब्सक्राइब कर लिए तो आज के लिए तो आज के लिए इस इतना ही तो भेने का दूस्त